3 बज चुके हैं और हम हैं pattaya सिटी में। तो आज हम देखेंगे sanctuary of truth. हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं, हम किस तरह से अस्तित्व में हैं और हमारे जीवन का मकसद क्या है। इन सवालों के जवाब हमें यहाँ मिलते हैं। यहाँ पर गाइड अवेलेबल होता है, आपको टाइमिंग दी जाती है लैंग्वेज के हिसाब से। तो हमारा टाइमिंग है 3:40 इंग्लिश लैंग्वेज। यहाँ पर लकड़ियाँ कैसे लगाई गई है, लॉक सिस्टम कैसा है, ये दिखाया गया है। यहाँ पर सब लकड़ी से बनाया गया है, इसलिए आपको संभाल के चलना है। म्यूज़ियम में एंटर करने से पहले सेफ्टी के लिए यहाँ पर हेलमेट दिया जाता है, क्योंकि ये म्यूज़ियम अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। लकड़ी पर कारीगरी का काम यहाँ की थाई महिलाएं करती हैं। 1981 में इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था। इसका मतलब है 42 साल हो चुके हैं और इसका कंस्ट्रक्शन अभी भी शुरू है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने सुंदर नक्काशी काम किया गया है। अब हम इस म्यूज़ियम में एंटर करने वाले हैं। यहाँ की गाइड मिस यांग हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन देंगी। ये रॉयल बालकनी है। अब हम यहाँ से एंटर करेंगे। यहाँ के रूफटॉप पर आप भगवान ब्रह्मा की मूर्ति और इंद्रदेव का ऐरावत देख सकते हैं।
So this is the first truth of life. Who we are, where we came from. This hall is built to show a concept of human equality. No matter how rich you are, where you came from, or what the religion you believe in, we are all the same.
हम सभी एक जैसे और सभी चार मूल तत्वों से बने हैं, पृथ्वी, वायु, अग्नि और जल। प्रत्येक व्यक्ति समान व्यवहार और सम्मान का पात्र है।
Those are the four classical elements who make us human, make us all the same in balance, which is the first.
द्वितीय सत्य, हम कैसे जीवित रहते हैं। हमारा जीवन चक्र प्रकृति पर निर्भर करता है। सत्य को ये हॉल में बताया गया है।
Represents the universe.
तृतीय सत्य, जीवन का अंत। हम मरने के लिए पैदा हुए हैं और कोई भी मृत्यु से बच नहीं सकता है। ये बुद्ध के अवशेष हैं। थाईलैंड के राजा रामा नाइन्थ का स्टैचू है, जिनका थाईलैंड के विकास में बहुत बड़ा योगदान था। चतुर्थ सत्य, सभ्यता का नमूना। यह हॉल उन महान व्यक्तियों के उदाहरण को दर्शाता है जिन्होंने इस दुनिया पर गहरा प्रभाव डाला था।
पांचवा सत्य, जीवन का उद्देश्य क्या है? हम में से हर एक के जीवन का अलग उद्देश्य है और इन स्तंभों पर आप अपने जीवन का उद्देश्य तलाश सकते हैं। छठा सत्य, हमारा समाज दो तरफ सिक्के जैसा है। हमारे स्वयं के व्यवहार और समाज में दूसरों के व्यवहार के आधार पर हमेशा सकारात्मक और नकारात्मक पहलू होते हैं। अब हम अपने सफ़र के आखिर में हैं। सातवां सत्य, समाज की शुरुआत। यहाँ परिवार की अहमियत दिखाई गई है।
Overall here, it reminds us the sacrifices of our parents. Without our parents, we are not in this meaningful world. Without our parents, we are not.
यहाँ हिंदू संस्कृति का भी दर्शन होता है। विष्णु, शिवा और गणेशा की भी मूर्ति है। यहाँ पर आप विष्णु अवतार की कहानियाँ देख सकते हैं। कृष्ण भगवान ने माता यशोदा को बचाने के लिए राक्षस तृणावर्ता को मारा था। यहाँ पर गोपियाँ और माता रुक्मिणी कृष्ण भगवान से मिला हुआ पारिजात फूल लेकर है। म्यूजियम के मध्य भाग में भगवान बुद्ध के अवशेष रखे गए हैं। यहाँ पर ऊपर गणेश जी की मूर्ति है। ये म्यूजियम पूरी तरह से लकड़ी से बनाया गया है। यहाँ पर एक भी कीला इस्तेमाल नहीं किया गया है। इस म्यूजियम की संरचना थाई, हिंदू, बौद्ध, चीनी और खमेर परंपराओं पर आधारित है। यहाँ पर मिट्टी के मूर्ति दिखाई देती है। अब हम बाहर से इसका व्यू देखते हैं। अगर आप यहाँ पर आने के लिए प्लान कर रहे हैं तो आपका जो ड्रेस कोड है वो आपके कंधों और घुटनों को ढक देने वाला पहने। यदि आपके कपड़े पास नहीं होते हैं तो यहाँ रैप अराउंड स्कर्ट की सुविधा है। तो आज हमने जीवन के सात सत्य और 5 परंपराओं से बनी हुई ये sanctuary of truth देखी। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए don't forget to subscribe our channel NamasteThailand. Like और शेयर करना ना भूलिए।